हेलो फ्रेंट्स मेरा नाम है प्यूश खांबे और मैं आप सब का बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ आपके अपने इस रिजियरिंग क्लासिस के चनल पर और जैसा कि आपको पता है कि कल से हमने ये MPGK का सेक्शन स्टार्ट करा है जो भी MPPSC का प्रिलिम्स देने वाले हैं और हमारा आज का टॉपिक है मद्व प्रिदेश का भुकोल जो की है जोग्रफी ओफ मद्व प्रिदेश जिसका हम पार्ट वन कल बना चुके थे आज हम पार्ट टू बना रहे हैं और हम हर रोज कल मैंने कहा तह 10 questions डिसकस करेंगे पर लेकिन मेरे पास किसी का suggestion आया कि सर आप भले ही 5 questions डिसकस करेंगे पर लेकिन English और Hindi में दोनों में discuss करें तो आज से हम हर रोज 5 questions आपके साथ discuss करेंगे आपके लिए लिकर आएंगे और अगर अभी तक आपने हमारे चनल को सबस्क्राइब नहीं करा है तो प्लीज आप हमारे चनल को सबस्क्राइब कर लीजे और उसके साइड में जो बेल आइकन है उसको प्रेस करिए जिसे आपको वीडियो देखने का मौका सबसे पहले मिलेगा और आपको वीडियो का लग रहे हैं या फिर आप हमें कोई suggestion देना चाहते हैं तो आप हमें comment करकर दे सकते हैं तो आईए आज के first question के साथ start करते हैं आज का पहला question है भूपाल रियासत को भारत संख में कब शामिल किया गया A. 1947, B. 1948, C. 1949, D. 1956 तो इसका उतर है C. 1949 सो तंतता प्राप्ती के पशाथ मतर प्रिदेश की सभी रियासोतों का भारतिय राज्य संख में विलिनी करन हुआ भारत संख में भूपाल रियासत 1 जून 1949 में शामिल की गई आई इसी कोशन को देखते हैं हम इंग्लिश में वन वस दो भूपाल प्रिंसिपलाटी इंक्लूट इंक्लूट इंग्लूट इंग्लिए A. 1947, B. 1948, C. 1949, D. 1956 तो दा आंसर इस C. 1949 After attending independence, all the princeli state of Madhya Pradesh merged in the Union of India Bhopal state was incorporated in the Union of India on June 1, 1949 Let's go for the next question अपना next question है वर्तमान मर्दपिदेश के उत्तरी जिले बिटिश भारत में क्या कहलाते थे A. princeli state, B. रजवाले, C. देशी रियासते, D. उप्रोक्त सभी वर्तमान मर्दपिदेश के उत्तरी जिले बिटिश भारत में princeli state, रजवाले या देशी रियासतें कहलाते थे इनका प्रसासन अंग्रेजों के अधिनिस्थ राज्यों के हाथ में था इसी कोशन का देखते हैं इंग्लिश में 1. अर्श्य वर्तम केता ह। इस डियासतेए मुश्य कोशन Fats प्राज्यों का अंग्लिश का अंग्लिश इन रिटिश था D. इस वर्तम का इन वर्तमान मुश्य मुशन थाज्यों कoted इं प्रिएश सब्सिश्ग्षा in British India their administration was in the hands of the subordinate kings of the British let's go for the third question आये third question पर चलते हैं तो अपना third question है नेमलिखित में से किस संग अबलिक समू के साक्ष्य मत्रप्यदेश में नहीं मिलते इसका उत्तर है C द्रविड समू मत्रप्यदेश की भूविज्यानिक संद्रचना से संबधित अध्यनों के ज्यात होता है कि मत्रप्यदेश में धारवार्द समू पुरान संग आरे समू ततिय समू आदी के चटाणों के साथ मत्रप्यदेश के विभिन भागों में पाए गए हैं किन्तु द्रविड संग के कोई साक्ष्य मत्रप्यदेश में नहीं पाए गए हैं इसी का क्वेशन और आंसर देखते हैं इंग्लिश में Which of the following association oblique groups evidence is not available in मत्रप्यदेश A. पुरान संग B. आरे गरुप C. द्रविड गरुप D. धारवार गरुप so the answer is c that is dravit group study is related to the geological structure of madhra pradesh it is known that in madhra pradesh the dharwar group puransangh ari group territory groups etc have been found in different parts of madhra pradesh but there is no evidence of the dravit union in madhra pradesh have been found i.e. pressed 4 पर चलते हैं अरावली परवत्ष्रंकला madhra pradesh के किस शेत्र में फैली होई है a. बुनेलखंड की पठार b. नर्मदा सोन घाटी c. मालवा का पठार d. उप्रोक्त सभी इसका उत्तर है c. मालवा का पठार प्रत्वी की सबसे पुरानी परवत्ष्रंकला मानी जाने वाली अरावली परवत्ष्रंकला madhra pradesh के मालवा पठार के उत्तर पच्चिमी शेत्र में फैली है इस परवत्ष्रंकला की सबसे ऊची चोटी गुरु शिखर है Q4. In which region of Madhra Pradesh ते अरावली मांटें रावली मांटें रावली परवत्ष्रंकला the oldest mountain range of the earth spreaded across the northwestern region of Malwa Platy of Madhra Pradesh the highest peak of this mountain range is Guru Shikhar let's go for the fifth question प्रश्न पाँच वर्दमान Madhra Pradesh की भोगोलिक स्थिती है A. 21 डिग्री 6 मिनिट उत्तरी आक्षांस से 26 डिग्री 30 मिनिट उत्तरी आक्षांस B. 74 डिग्री 9 मिनिट पूर्वी देशांतर से 82 डिग्री 48 मिनिट पूर्वी देशांतर C. उप्रोक्त A और B दोनो D. उप्रोक्त केवल A सही है तो इसका उत्तर है C. उप्रोक्त A और B विभाजित Madhra Pradesh की स्थिती में थोड़ा परिवर्दन होने के बाद वर्दमान म्रद बिदेश की पुकोलिक स्थिती 21 डिग्री उत्री आक्षांस से 26 डिग्री उत्री आक्षांस तक तथा 74 डिग्री 9 मिनिट पूर्वी देशांतर से 82 डिग्री 48 मिनिट पूर्वी देशांतर के मत्य स्थित है Q5. The Current Geography Q5. The Current Geography State of Madhra Pradesh is 21 डिग्री 6 मिनिट नौर्थ लाटिटीट तो 26 डिग्री 30 मिनिट नौर्थ लाटिटीट B. 74 डिग्री 9 मिनिट लाटिट लाटिट तो 82 डिग्री 40 मिनिट लाटिट लाटिट लाटिट। C. Above A and B both and D option is only A is correct so the answer is C above A and B after a slight change in the situation of divided Madhya Pradesh the present geographical location of Madhya Pradesh is located in the middle of 21 degree 6 minute north latitude to 26 degree 30 minute north latitude and 74 degree 9 minute east longitude to 82 degree 48 minute so I hope you all will be very good both Hindi and English and you can also tell us how to do this in the future you can also tell us to comment and also to which topics we can also talk to MPGK for MPPSC Prelimbs तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों कल हम फिर 5 कुशिन के साथ आपके सामने आएंगे थैंक यू धन्यवाद बाई बाई